स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार स्तुगी आज आपके सामने हम बहुत ही महत्वपूर्ण लेटेस्ट न्यूज लेकर आए हैं। वैज्ञानिकों ने खोजा भारत में सूखा पड़ने की घटनाओं के लिए अलनिनो को जिम्मेदार नहीं माना है, बल्कि उत्तरी अटलांटिक महासागर को जिम्मेदार माना गया है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए आपके सामने लिखा है भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि आईआईएससी के पर्यावरण और समुद्र विज्ञान केंद्र यानी कि सीएसओएस द्वारा किए गए एक अध्ययन में कहा गया है कि भारत में पिछली सदी में ग्रीष्मकालीन मानसून या मौसम के दौरान सूखा पड़ने की लगभग आधी घटनाएँ संभवतः उत्तरी अटलांटिक क्षेत्र की वायुमंडलीय गड़बड़ी की वजह से हुई है। ये रिसर्च कार्य इस समय वर्तमान संदर्भ में चल रहा है, क्योंकि जितनी जानकारी हमें प्राप्त हुई है उतनी आपको जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं। और अगर आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी है तो ये ये आपका टॉपिक जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है आपका, क्योंकि इस, इस टाइप के क्वेश्चन पेपर में नेट और पीजीटी टीजीटी में पूछे आते हैं। और जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं आईएएस पीसीएस की, उनके लिए भी मोस्ट वीडियो है आपके लिए ये, तो ये ध्यान रखें आप। और ये रिसर्च पत्रिका जो है साइंस में प्रकाशित हुई है। ये जो हम आपको बता रहे हैं ये रिसर्च साइंस पत्रिका में प्रकाशित हुई है। और इसके बाद है भारतीय ग्रीष्मकालीन मानसून पर निर्भर है, यानी कि भारत जो है ग्रीष्मकालीन मानसून पर निर्भर है, ये आप जानते ही हैं, जिसमें यानी कि जून से सितंबर के बीच में देश में काफ़ी बारिश होती है, यानी कि एक जून से लेकर 15 सितंबर के बीच में भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है, ये आप जानते ही हैं। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, सभी पॉइंट आपके मोस्ट हैं, यानी कि भारतीय विज्ञान संस्थान और समुद्र विज्ञान केंद्र दोनों ने मिलकर जो है अभी हाल फिलहाल में रिसर्च कार्य किया है और इस समय कुछ तथ्यों पर इसमें रिसर्च चल रही है। यानी कि भारत में पिछली सदी में ग्रीष्मकालीन मानसून या मौसम के दौरान सूखा पड़ने की लगभग आधी घटनाएँ संभवतः उत्तरी अटलांटिक क्षेत्र की वायुमंडलीय गड़बड़ी की वजह से हुई हैं, ऐसा वैज्ञानिकों ने अपनी रिपोर्ट में बताया है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, तभी आपको जानकारी मिल पाएगी आगे कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। और ये रिपोर्ट आपकी जो साइंस पत्रिका होती है उसमें प्रकाशित हो चुकी है।
और इसमें लिखा है कि भारतीय जो एरिया है या भारत है, यह ग्रीष्मकालीन मानसून पर पूर्णतः निर्भर है, क्योंकि आप जानते ही हैं कि मानसून को कृषि का जुआ कहा जाता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, चार से पाँच सालों में कभी-कभी सूखे की घटनाएँ घटित हो जाती हैं, कभी-कभी सही टाइम पर बारिश नहीं हो पाती है। इसके लिए अलनिनो को जिम्मेदार माना जाता है। लेकिन वर्तमान में जो रिसर्च कार्य चल रहा है इसमें उत्तरी अटलांटिक क्षेत्र को जिम्मेदार माना गया है। अभी इस पर जो है रिसर्च कार्य पूर्ण रूप से नहीं हो पाया है, वर्तमान संदर्भ में चल रहा है। इसलिए ये आपको जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे, आपके सामने लिखा है जब यह मानसून विफल होता है तो भारत के अधिकांश भाग में सूखा पड़ता है, जिसकी सामान्य वजह बार-बार होने वाले अलनिनो को जिम्मेदार बताया गया है। आपको एक सामान्य कंडीशन बता देते हैं हम, क्योंकि जिनका सब्जेक्ट ज्योग्राफी है उन विद्यार्थियों को ये जानकारी होगी कि भारतीय मानसून अलनिनो की वजह से कैसे प्रभावित होता है। इसको सामान्य रूप से समझ लेना आप ये। जब भारत में यानी कि 21 जून के आसपास सूरज होता है, लंबवत चमकता है, तो भारत के आसपास लो प्रेशर बनता है और हिंद महासागर में हाई प्रेशर बनता है। अगर ये लो प्रेशर अच्छी कंडीशन बनता है तो भारत में बहुत ज़बरदस्त तरीके से बारिश होती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, प्रशांत महासागर में अलनिनो एक गर्म जलधारा है, ये चलना प्रारंभ कर देती है, जिसकी वजह से भारत का जो यानी कि लो प्रेशर है वह कमज़ोर पड़ जाता है और प्रशांत महासागर का यानी कि जो लो प्रेशर है वह मजबूत हो जाता है। तो हिंद महासागर से प्रशांत महासागर की ओर पवनें चलना प्रारंभ कर देती हैं और ये घटना होती है चार से पाँच साल में होती है। अगर ये घटना अगर होती है हिंद महासागर से प्रशांत महासागर की ओर यानी कि मानसून चले जाता है, तो इस साल क्या होता है, भारत में सूखा पड़ता है। ये सामान्य आप ध्यान रखें। इसमें लिखा भी है आपके सामने कि जिसके अंतर्गत भूमध्यवर्ती प्रशांत महासागर गर्म जल नमी से लैस बादलों को भारतीय उपमहाद्वीप से दूर खींच लेता है। ये आपका पॉइंट लिखा है। और इसके बाद पॉइंट है आपका कि वर्तमान अध्ययन के अनुसार भारत में पिछली सदी में सूखा पड़ने की 23 घटनाओं में से 10 तब हुई जब अल नीनो मौजूद नहीं थी। यही रिसर्च कार्य हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जो हम आपको बता रहे थे कि 4 से 5 साल में अल नीनो आती है, और ये भारतीय मानसून को कमज़ोर करती है, लेकिन वैज्ञानिकों ने अभी रिसर्च कार्य की है इसमें और इसमें बताया गया है कि उत्तरी अटलांटिक महासागर के ऊपरी भाग में यानी कि वायुमंडलीय घटनाओं से भारतीय मानसून को कनेक्शन को जोड़ा है। अभी इस पर जानकारी हमें भी नहीं मिल पाई है पूर्ण रूप से, क्योंकि इस पर रिसर्च कार्य वर्तमान संदर्भ में चल रहा है। इतनी जानकारी मिल पाई है कि वर्तमान समय में साइंटिस्ट अपनी इस खोज में लगे हुए हैं, क्योंकि ये एक सोचने वाला विषय है कि जिस साल अलनिनो नहीं आई थी, यानी कि अलनिनो जलधारा नहीं बह रही थी, तब भी भारत का मानसून कमज़ोर कैसे हो गया, आखिर ये जानने का प्रयास साइंटिस्ट कर रहे हैं। क्योंकि अगर कोई अगर न्यूज आती है आगे भी तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी देंगे। तो ये ध्यान रखिए आप कि जब यह मानसून विफल होता है तो भारत के अधिकांश भाग में सूखा पड़ता है, जिसकी सामान्य वजह यानी कि बार-बार आने वाली अलनिनो को बताया जाता है। सामान्यतः सभी लोगों को ये जानकारी थी, यानी जिसके अंतर्गत भूमध्यवर्ती प्रशांत महासागर का जो गर्म जल है नमी से लैस बादलों को भारतीय उपमहाद्वीप से दूर खींच लेता है। इसी कंडीशन में क्या होता था, भारत में सूखा पड़ता था। और ऐसा हुआ है कि तेईस घटनाओं में से दस घटनाएँ जब हुई हैं जब अलनिनो मौजूद नहीं थी। यही रिसर्च का मैटर है वैज्ञानिकों के लिए। तो ये ध्यान रखें आप, वर्तमान संदर्भ में ये रिसर्च कार्य चल रहा है और अगर कोई अपडेट होगी तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से सूचना दे देंगे। इसलिए आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप लोग। और जो कैंडिडेट नए हों वह सब्सक्राइब जरूर कर लें, तभी हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा इसी चैनल के माध्यम से। और देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।